नमस्ते दोस्तों, आज प्रस्तुत है सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, चतुरी चमार। चतुरी चमार डाकखाना चमियानी, मौजा गढ़कोला, जिला उन्नाव का एक कादिमी बाशिंदा है। मेरे ही नहीं, मेरे पिताजी के बल्कि उनके भी पूर्वजों के मकान के पिछवाड़े कुछ फासले पर, जहाँ से होकर कई और मकानों के नीचे और ऊपर वाले पनालों का बरसात और दिन रात का शुद्धाशुद्ध जल बहता रहता है। ढाल के कुछ ऊंचे एक बगल पर चतुरी चमार का पुश्तैनी मकान है। मेरी इच्छा होती है कि चतुरी के लिए गौरवे बहुवचनम लिखूं, क्योंकि साधारण लोगों के जीवन चरित या ऐसे ही कुछ लिखने के लिए सुप्रसिद्ध संपादक पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी द्वारा दिया हुआ आचार्य द्विवेदी जी का प्रोत्साहन पढ़कर मेरी श्रद्धा बहुत बढ़ गई है। पर एक अड़चन है, गांव के रिश्ते में चतुरी मेरा भतीजा लगता है। दूसरों के लिए वह श्रद्धेय अवश्य है, क्योंकि वह अपने उपाना साहित्य में आजकल के अधिकांश साहित्यकारों की तरह अपरिवर्तनवादी है। वैसे ही देहात में दूर दूर तक उसके मजबूत जूतों की तारीफ है। पासी हफ्ते में तीन दिन हिरन, चौगड़े और बनैल सुअर खदेड़ कर फांसते हैं। किसान अरहर की ठोड़ियों पर ढोर भगाते हुए दौड़ते हैं, कटीली झाड़ियों को दबाकर चले जाते हैं। छोकरे बेल, बबूल, करील और बेल के कांटों से भरे रुंधवाए बागों में सरपट भागते हैं। लोग जेंगरे पर मडनी करते हैं। द्वारिका नाई न्योता बांटता हुआ दो साल में दो हजार कोस चला जाता है। चतुरी के जूते अपरिवर्तनवाद के चुस्त रूपक के जैसे टस से मस नहीं होते। यह जरूर है कि चतुरी के जूते जिला बांदा के जूतों से वजन में हल्के बैठते हैं। संभव है चित्रकूट के इर्द गिर्द होने के कारण वहां के चर्मकार भाइयों पर राम जी की तपस्या का प्रभाव पड़ा हो, इसलिए उनका साहित्य ज़्यादा ठोस हुआ। चतुरी वगैरह लखनऊ के नज़दीक होने के कारण नवाबों के साय में आए हों। उन दिनों मैं गांव में रहता था। घर बगल में होने के कारण घर बैठे ही मालूम कर लिया कि चतुरी चतुर्वेदी आदिकों से संत साहित्य में कहीं अधिक मर्मज्ञ है। केवल चिट्ठी लिखने का ज्ञान न होने के कारण एक क्रिया होकर भी भिन्न फल है। वे पत्र पुस्तकों के संपादक हैं, यह जूतों का। एक रोज मैंने चतुरी आदि के लिए चरस मंगवा कर अपने ही दरवाजे पर बैठक लगवाई। चतुरी उम्र में मेरे चाचा जी से कुछ ही छोटा होगा। कई घरों के लड़के बच्चे समेत वह मजीरेदार डफलियां लेकर रात आठ बजे आकर डट गया। कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, पलटूदास आदि ज्ञात अज्ञात अनेकानेक संतों के भजन होने लगे। पहले मैं निर्गुण शब्द का केवल अर्थ लिया करता था। लोगों को निर्गुण पद है कहकर संगीत की प्रशंसा करते हुए सुनकर हंसता था। अब गंभीर हो जाया करता हूँ, जैसे उम्र की बाढ़ के साथ अकल बढ़ती है। मैं मछिया पर बैठकर भजन सुनने लगा। चतुरी आचार्य कंठ से लोगों को भूले पदों की याद दिला दिया करता। मुझे मालूम हुआ चतुरी कबीर पदावली का विशेषज्ञ है। मुझसे उसने कहा, काका, ये निर्गुण पद तो बड़े बड़े विद्वान भी नहीं समझते। फिर शायद मुझे भी उन्हीं विद्वानों की कोटि में शुमार कर बोला, इस पद का मतलब? मैंने उतरे गले से बात काटकर उभरते हुए कहा, चतुरी आज गालो, कल सुबह आकर मतलब समझ लेना, मतलब से गाने की तलब चली जाएगी। चतुरी खखरा कर गंभीर हो गया, फिर उसी तरह से डिक्टेट करता रहा। बीच बीच में ओजस्विता लाने के लिए चरस की पुट चलती रही। गाने में मुझे बड़ा आनंद आया। ताल पर तालियाँ देकर मैंने भी सहयोग दिया। वे लोग ऊँचे दर्जे के उन गीतों का मतलब समझते थे। उनकी नीचता पर यह एक आश्चर्य मेरे साथ रहा। बहुत से गाने अलंकारिक थे, वे उनका भी मतलब समझते थे। रात एक बजे तक मैं बैठा रहा। मुझे मालूम न था कि भगत कराने का अर्थ रात भर गंवाना है। तब तक आधी चरस भी न खत्म हुई थी। नींद ने ज़ोर मारा। मैंने चतुरी से चलने की आज्ञा मांगी। चरस की ओर देखते हुए उसने कहा, काका फिर काम कैसे बनेगा? मैंने कहा, चतुरी तुम्हारी काकी तो भगवान के यहाँ चली गई, जानते ही हो। खाना अपने हाथों से पकाना पड़ता है, दूसरा कोई मदद के लिए है नहीं। जरा आराम न करेंगे तो कल उठ न पाएँगे। चतुरी नाराज़ होकर बोला, तुम ब्याह ही नहीं करते, नहीं तो तेरह काकी आ जाए। हाँ मगर वैसी तो मैंने कहा, चतुरी भगवान की इच्छा। दुखी हृदय से सहानुभूति दिखाते हुए चतुरी ने कहा, काकी बहुत पढ़ी लिखी थी, मैंने कई चिट्ठियाँ उनसे लिखवाई हैं। फिर जलती हुई चिलम में दम लगाकर धुआँ पीकर सिर नीचे की ओर ज़ोर से दबाकर नाक से धुआँ निकालकर बैठे हुए गले से बोला, काकी रोटी भी करती थी, बर्तन भी मलती थी और रोज रामायण भी पढ़ती थी। बड़ा अच्छा गाती थी काका, तुम वैसा नहीं गाते। बूढ़ो बाबा यानी मेरे चाचा, बूढ़ो बाबा दरवाजे पर बैठते थे, भीतर काकी रामायण पढ़ती थी, गजलें और न जाने क्या क्या टिल्लाना गाती थी। क्यों काका? मैंने कहा, हूँ, तुम लोग गाओ चतुरी, मैं दरवाज़ा बंद करके सुनता हूँ। जगने तक भगत होती रही, फिर कब बंद हुई मालूम नहीं। जब आँखें खुली तब काफ़ी दिन चढ़ाया था। मुँह धोकर दरवाज़ा खोला, चतुरी बैठा एक टक दरवाजे की ओर देख रहा था। कबीर पदावली का अर्थ उसने किसी से नहीं सुना। मैंने सुबह सुनाने के लिए कहा था, वह आया हुआ है। मैंने कहा, क्यों चतुरी, रात सोए नहीं? चतुरी सहज गंभीर मुद्रा से बोला, सोकर जगे तो बड़ी देर हुई, बुलावे की वजह से आया हूँ।
जिनमें शक्ति होती है, अवैतनिक शिक्षक वही हो सकते हैं। मैंने कहा, मैं तैयार हूँ। पहले तुम कबीर साहब की कोई उल्टवासी सीधी करो। कौन सुनाऊं? चतुरी ने कहा, एक से बढ़कर एक है। मैं कबीर पंथी का हूँ ना काका, जहाँ गिरह लगती है साहब आप खोल देते हैं। मैंने कहा, तुम पहुँच गए हो, यह मुझे कल ही मालूम हो गया था। चतुरी आँख मूंद कर शायद साहब का ध्यान करने लगा। फिर सस्वर एक पद गुनगुनाकर गाने लगा, फिर एक एक कड़ी गाकर अर्थ समझाने लगा। उसके अर्थ में अनर्थ पैदा करना आनंद खोना था। जब वह भाष्य पूरा कर चुका, जिस तरह के भाष्य से hindi वालों पर कल्याण के निरामिष लेखों का प्रभाव पड़ सकता है, मैंने कहा, चतुरी तुम पढ़े लिखे होते तो पाँच सौ की जगह पाते। खुश होकर चतुरी बोला, काका कहो तो अर्जुनवा को पढ़ने के लिए भेज दिया करूँ? अर्जुन चतुरी का सत्रह साल का लड़का। काका कहो तो अर्जुनवा को पढ़ने के लिए भेज दिया करूँ? तुम्हारे पास पढ़ जाएगा तो कुछ विद्या ले लेगा, मैं भी अपनी दे दूँगा। तो कहो तो भगवान की इच्छा हो तो कुछ हो जाए। मैंने कहा, भेज दिया करो, दिया घर से ले आया करे। हमारे पास एक ही लालटेन है, बहुत नज़दीक घिसेगा तो गाँव वाले चौंकेंगे। आगे देखा जाएगा, लेकिन गुरु दक्षिणा हम रोज लेंगे। घबराओ मत, सिर्फ़ बाज़ार से हमारे लिए गोश्त ले आना होगा और महीने में दो दिन चक्की से आटा पिसवा लाना होगा। इसी मेहनत पर हम देंगे, बाज़ार तुम जाते ही हो। चतुरी को इस सहयोग से बड़ी खुशी हुई। एक प्रसंग पर आने के विचार से मैंने कहा, चतुरी तुम्हारे जूते की बड़ी तारीफ़ है। खुश होकर चतुरी बोला, हाँ काका, दो साल चलता है। उसमें एक दर्द भी दबा था, दुखी होकर कहा, काका जमींदार के सिपाही को एक जोड़ा हर साल देना पड़ता है। एक जोड़ा भगतवा देता है, एक जोड़ा पंचमा। जब मेरा ही जोड़ा मज़े से दो साल चल जाता है, तब ज़्यादा लेकर कोई चमड़ी क्यों बर्बाद करे? कहकर डबडबाई आँखों से देखता हुआ जुड़े हाथों से वहीं सी बटने लगा। मुझे सहानुभूति के साथ हँसी आ गई, मगर हँसी को होठों से बाहर ना आने दिया। संभल कर स्नेह से कहा, चतुरी, इसका वाजिब उल अर्ज़ में पता लगाना होगा। अगर तुम्हारा जूता देना दर्ज होगा तो इसी तरह पुश्त दर पुश्त तुम्हें जूते देते रहने पड़ेंगे। चतुरी सोचकर मुस्कुराया, बोला, अब्दुल अर्ज़ में दर्ज होकर क्या होगा काका? मैंने कहा हम्म देख लो, सिर्फ़ एक रुपया हक लगेगा। वक्त बहुत हो गया था, मुझे काम था, चतुरी को मैंने विदा किया। वह गंभीर होकर सिर हिलाता हुआ चला गया। मैं उसके जाने के बाद उसके मनोविकारों को पढ़ने लगा। वो एक ऐसे जाल में फंसा है जिसे वह काटना चाहता है। भीतर से उसका पूरा ज़ोर उमड़ रहा है, पर एक कमज़ोरी है जिसमें बार बार वह उलझ कर रह जाता है।
चतुरी के बेटे अर्जुन का आना जारी हो गया। उन दिनों बाहर मुझे बहुत काम न था, देहात में रहना पड़ा, गोश्त आने लगे समय समय पर लोध, पासी, धोबी, चमारों का ब्रह्मभोज भी चलता रहा। घृतपक्व मसालेदार मांस की खुशबू से जिसकी भी लार टपकी आप निमंत्रित होने को पूछा। इस तरह मेरा मकान साधारण जनों का अड्डा, बल्कि हाउस ऑफ़ कॉमन्स हो गया। अर्जुन की पढ़ाई उत्तरोत्तर बढ़ चली। पहले पहल जब दादा, मामा, काका, दादी, नानी उसने सीखा तो हर्ष में उसके माँ बाप सम्राट पद पाए हुए को छाप कर छलके। सब लोग आपस में कहने लगे, अब अर्जुनवा दादा दादी पढ़ गया है। अर्जुन अपने बाप चतुरी को दादा और माँ को दादी कहता था। दूसरे दिन उसके बड़े भाई ने मुझसे शिकायत की। कहा, बाबा, अर्जुनवा और तो सब कुछ पढ़ लिख लेता है, पर भैया नहीं लिखता। मैंने समझाया कि किताब में दादा दादी से भैया की इज़्ज़त बहुत ज़्यादा है। भैया तक पहुँचने में उसे दो महीने की देरी होगी। धीरे धीरे आम पकने के दिन आए। अर्जुन अब दूसरी किताब समाप्त करके अपने खानदान में विशेष प्रतिष्ठित हो चला। कुछ नाजुक मिजाज भी हो गया, मोटा काम न होता था। आम खिलाने के विचार से मैं अपने चिरंजीव को लिवा लाने के लिए ससुराल गया। तब उसकी उम्र नौ दस साल की होगी। सोम या चहर्रुम में पढ़ता था। मेरे यहाँ मनोरंजन की कोई चीज़ न थी। कोई स्त्री भी न थी जिसके प्यार से वह बहलता। पर दो चार दिन बाद ही मैंने देखा कि वह उबा नहीं। अर्जुन से उसकी गहरी दोस्ती हो गई है। वह अर्जुन का काका लगता था, जैसे मैं अर्जुन के बाप का। यद्यपि अर्जुन उससे उम्र में पौने दो पट था, फिर भी पद और पढ़ाई में मेरे चिरंजीव बड़े थे, फिर ब्राह्मण के लड़के भी थे। अर्जुन को नई और इतनी उम्र के इतने छोटे से काका को श्रद्धा देते हुए प्रकृति के विरुद्ध दबना पड़ता था। इसका असर अर्जुन के स्वास्थ्य पर तीन ही चार दिन में प्रत्यक्ष हो चला। तब मुझे कुछ मालूम न था, अर्जुन शिकायत न करता था। मैं देखता था जब मैं डाकखाना या बाहर गाँव से लौटता हूँ तो मेरे चिरंजीव अर्जुन के यहाँ होते हैं या घर पर ही उसे घेर कर पढ़ाते रहते हैं। मैं ब्राह्मण संस्कारों की सब बातों को समझ गया, पर उसे उपदेश क्या देता? चमार दबेंगे, ब्राह्मण दबाएँगे। दावा है दोनों की जड़ें मर जाएँगी, पर यह सहज साधे नहीं, सोचकर चुप हो गया। मैं अर्जुन को पढ़ाता था तो स्नेह देकर, उसे अपनी ही तरह का एक आदमी समझकर, उसके उच्चारण की त्रुटियों को पार करता हुआ, उसकी कमजोरियों की दरारें भविष्य में भर जाएँगी ऐसा विचार रखता था। इसलिए कहाँ कहाँ उसमें प्रमाद है यह मुझे याद भी न रहता था। पर मेरे चिरंजीव ने चार ही दिन में अर्जुन की सारी कमजोरियों का पता लगा लिया और समय असमय उसे बुलाकर मेरी गैरहाजिरी में उन्हीं कमजोरियों के रास्ते उसकी जीभ को दौड़ाते हुए अपना मनोरंजन करने लगे। मुझे बाद में यह मालूम हुआ। सोमवार मियाँगंज के बाज़ार का दिन था। गोश्त के पैसे मैंने चतुरी को दे दिए थे।
डाकखाना तब मगरायर था। वहाँ से बाजार नज़दीक है। मैं डाकखाने से प्रबंध करने के लिए टिकट लेकर बाजार की ओर चला गया। चतुरी जूते की दुकान लिए बैठा था। मैंने कहा, धोबी कालिका भैया आए हैं चतुरी, हमारा गोश्त उनके हाथों भेज देना। तुम बाजार उठने पर जाओगे, देर हो जाएगी। चतुरी ने कहा, काका एक बात है, अर्जुनवा तुमसे कहते डरता है, मैं घर आकर कहूँगा, बुरा न मानना, लड़कों की बात है। अच्छा कहकर मैंने बहुत कुछ सोच लिया। बकर कसाई के सलाम का उत्तर देकर बादाम और ठंडई लेने के लिए बनिए की तरफ गया। बाजार में मुझे पहचानने वाले न पहचानने वालों को मेरी विशेषता से परिचित करा रहे थे। चारों ओर से आंखें उठी हुई थी। ताज्जुब यह था कि अगर ऐसा आदमी है तो मांस खाने जैसा घृणित पाप क्यों करता है। मुझे क्षण मात्र में यह सब समझ लेने का काफ़ी अभ्यास हो गया था। गुरुमुख ब्राह्मण आदि मेरे घड़े का पानी छोड़ चुके थे। गांव तथा पड़ोस के लड़के अपने अपने पिता पितामहों को समझा चुके थे कि बाबा यानी मैं कहते हैं कि पानी पांडे थोड़े ही हूँ जो ऐरे गहरे नत्थु खैरे सबको पानी पिलाता रहूँ। इससे लोग और भी नाराज़ हो गए थे। sahitya की तरह समाज में भी दूर दूर तक मेरी तारीफ फैल चुकी थी। विशेष रूप से जब एक दिन विलायत की टोरी पार्टी की तारीफ करने वाले एक देहाती स्वामी जी को मैंने कबाब खाकर काबुल में प्रचार करने वाले रामचंद्र जी के वक्त के एक ऋषि की कथा सुनाई तो मुझसे सुनकर वहीं गांव के ब्राह्मणों के सामने बीड़ी पीने के लिए प्रचार करके वह मुझे नीचा नहीं दिखा सके। उन दिनों भाग्यवश मिले हुए अपने आवारागर्द नौकर से बीड़ी लेकर सबके सामने दिया सलाई जलाकर मैंने समझा दिया कि तुम्हारे इस झूठे धुएं से बढ़कर मेरे पास दूसरा महत्व नहीं। मैं इन आश्चर्य की आंखों के भीतर बादाम और ठंडाई लेकर जरा रीढ़ सीधी करने को हुआ कि बूढ़े पंडित जी एक देहाती भाई के साथ मेरी ओर बढ़ते नजर आए। मैंने सोचा शायद कुछ उपदेश होगा। पंडित जी सारी शिकायत पीकर मधुमुख होकर अपने प्रदर्शक से बोले, आप ही हैं क्या? उसने कहा, हाँ यही है। पंडित जी देखकर गदगद हो गए। ठोड़ी उठाकर बोले, ओहो, आप धन्य हैं। मैंने मन में कहा, नहीं मैं वन्य हूँ, मजाक करता है खुसट। पर गौर से उनका पग और खौर देखकर कहा, प्रणाम करता हूँ पंडित जी। पंडित जी मारे प्रेम के संज्ञा खो बैठे। मेरा प्रणाम मामूली प्रणाम नहीं, बड़े भाग्य से मिलता है। मैं खड़ा पंडित जी को देखता रहा। पंडित जी ने अपने देहाती साथी से पूछा, आप बी ए एम ए सब पास हैं? उनका साथी अत्यंत गंभीर होकर बोला, हाँ, जिला में दूसरा और कोई नहीं। होठ काटकर मैंने कहा, पंडित जी रास्ते में दो नाले और एक नदी पड़ती है, भेड़िया लगान है, डंडा नहीं लाया, आज्ञा हो तो चलूं, शाम हो रही है।
पंडित जी स्नेह से देखने लगे। जो शिकायत उन्होंने सुनी थी, आँखों में उस पर संदेह था। दृष्टि कह रही थी, यह वैसा नहीं है। जरूर गोश्त न खाता होगा, बीड़ी भी न पीता होगा, लोग पाजी हैं। प्रणाम करके आशीर्वाद लेकर मैंने घर का रास्ता पकड़ा। दरवाजे पर आकर रुक गया। भीतर बातचीत चल रही थी। प्रकाश कुछ कुछ था, सूर्य डूब रहा था। मेरे पुत्र की आवाज आई, बोल रे बोल। इस वीर रस का अर्थ मैं समझ गया। अर्जुन बोलता हुआ हार चुका था, पर चिरंजीव को रस मिलने के कारण बुलाते हुए हार न हुई थी। चूंकि बार बार बोलना पड़ता था, इसलिए अर्जुन बोलने से ऊब कर चुप था। डांट कर पूछा गया तो सिर्फ कहा, क्या? वही गुण बोल। अर्जुन ने कहा, गुण? बच्चे के अट्टहास से घर गूंज उठा। भर पेट हंसकर स्थिर होकर फिर उसने आज्ञा की, बोल गणेश। रोनी आवाज में अर्जुन ने कहा, गणेश। खिलखिलाकर हंसकर चिरंजीव ने डांट कर कहा, गणेश गणेश करता है, साफ नहीं कह पाता क्यों रे? रोज दतौन करता है कि नहीं? अर्जुन अप्रतिभ होकर दबी आवाज में छोटी सी हूं करके सिर झुकाकर रह गया। मैं दरवाज़ा धीरे से ढकेल कर भीतर खंबे की आड़ से देख रहा था। मेरा चिरंजीव उसे उसी तरह देख रहा था जैसे गोरे कालों को देखते हैं। जरा देर चुप रहकर उसने फिर आज्ञा दी, बोल वर्ण। अर्जुन की जान की आ पड़ी। मुझे हंसी भी आई, गुस्सा भी लगा। निश्चय हुआ कि अब अर्जुन से विद्या का धनुष न उठ सकेगा। अर्जुन वर्ण के उच्चारण में विवर्ण हो रहा था। तरह तरह के मुंह बना रहा था, पर खुलकर कुछ न कह पाता था। उसके मुंह बनाने का आनंद लेकर चिरंजीव ने फिर उसे डांटा, बोलता है या लगाऊं झापड़? मैंने सोचा अब प्रकट हो जाना चाहिए। मुझे देखकर अर्जुन उठ खड़ा हुआ और आंखें मल मल कर रोने लगा। मैंने पुत्र रत्न से कहा, कान पकड़कर उठो बैठो दस दफे। उसने नजर बदल कर कहा, मेरा कुछ कसूर नहीं है, मैं यूं ही कान पकड़कर क्यों उठूं बैठूं? मैंने कहा, तुम इससे गुस्ताखी कर रहे थे? उसने कहा, तो आपने भी की होगी, इससे गुण कहलाकर देख लीजिए, आपने पढ़ाया तो है, इसकी किताबों में लिखा है। मैंने कहा, तुम हंसते क्यों थे? उसने कहा, क्या जानबूझकर हंसता था? मैंने कहा, आज से अब तुम इससे बोल न सकोगे। लड़के ने जवाब दिया, मुझे मामा के यहाँ छोड़ आइए, यहाँ डाल के आम भी खट्टे होते हैं, चोपी होती है, मुंह फदक जाता है, वहाँ पाल के आम आते हैं।
चिरंजीव को नाई के साथ भेजकर मैंने अर्जुन और चतुरी को सांत्वना दी। कुछ महीने और गाँव में रहना पड़ा। अर्जुन कुछ पड़ गया। शहरों की हवा मैंने बहुत दिनों से न खाई थी। कलकत्ता, बनारस, प्रयाग आदि का सफ़र करते हुए लखनऊ में डेरा डाला। स्वीकृत किताबें छपवाने के विचार से। कुछ काम लखनऊ में और मिल गया। अमीनाबाद होटल में एक कमरा लेकर निश्चिंत चित्त से साहित्य साधना करने लगा। इन्हीं दिनों देश में आंदोलन जोरों का चला। यही जो चतुरी आदि के कारण फिस हो गया था। होटल में रहकर देहात से आने वाले शहरी युवक मित्रों से सुना करता, गढ़ा कोला में भी आंदोलन जोरों पर है। छह सात सौ तक की जोत किसान लोग इस्तीफा कर छोड़ चुके हैं। वह ज़मीन अभी तक नहीं उठी। किसान रोज इकट्ठे होकर झंडा गीत गाया करते हैं। साल भर बाद जब आंदोलन पर प्रतिक्रिया हुई, तब जमींदारों ने दावा करना और रियाया को बिना किसी रियायत के दबाना शुरू किया। तब गाँव के नेता मेरे पास मदद के लिए आए और बोले, गाँव में चलकर लिखो, तुम रहोगे तो मार न पड़ेगी, लोगों में हिम्मत रहेगी, अब सख्ती हो रही है। मैंने कहा, मैं कोई पुलिस तो हूँ नहीं जो तुम्हारी रक्षा करूँगा। मार खाकर चुपचाप रहने वाला धैर्य मुझमें थोड़ा है, कहीं ऐसा ना हो कि शक्ति का दुरुपयोग हो जाए। गाँव के नेता ने कहा, तुम्हें कुछ नहीं करना है, बस बैठे रहना है। मैं गया। मेरे गाँव की कांग्रेस ऐसी थी कि ज़िले के साथ उसका कोई ताल्लुक न था। किसी खाते में वहाँ के लोगों के नाम न दर्ज थे, पर काम में पूर्वा डिवीज़न में उसके आगे दूसरा गाँव न था। मेरे जाने के बाद पता नहीं कितनी दरखास्तें साहब ने इधर उधर लिखी। कच्चे रंगों में रंगा तिरंगा झंडा महावीर स्वामी के सामने एक बड़े बाँस में गड़ा बारिश से धुलकर धवल हो रहा था। इन दिनों मुकदमेबाजी और तहकीकात जोरों से चल रही थी। कुछ किसानों पर एक साल के हरी भूसे को तीन साल की बनाकर जमींदार ने ऑनरेरी दावे कर दिए थे, जो अपनी क्षुद्रता के कारण जमींदार साहब से मजिस्ट्रेट के पास आकर किसानों की दृष्टि में और भयानक हो रहे थे। एक दिन दरखास्तों के फलस्वरूप शायद दारोगा जी तहकीकात करने आए। मैं मगर यार डाक देखने जा रहा था, बाहर निकला तो लोगों ने कहा, दारोगा जी आए हैं, अभी रहो। आगे दारोगा जी भी मिल गए। जमींदार साहब ने मेरी तरफ़ देखकर अंग्रेज़ी में धीरे से कुछ कहा। तब मैं कुछ दूर था, सुना नहीं। गाँव वाले समझे नहीं, दारोगा जी झंडे की तरफ़ जा रहे थे। जमींदार शायद उखड़वा देने के इरादे लिए जा रहे थे। महावीर जी के आहते में झंडा लगा देखकर दारोगा जी कुछ सोचने लगे और बोले, यह तो मंदिर का झंडा है। अच्छी तरह देखा उसमें कोई रंग न देख पड़ा। जमींदार साहब को गौर से देखते हुए लौटकर डेरे की तरफ़ चले। जमींदार साहब ने बहुत समझाया कि बारिश से धुलकर वह सफ़ेद हो गया है, लेकिन है वह कांग्रेस का झंडा। पर दारोगा जी बुद्धिमान थे। महावीर जी के आहते में सफ़ेद झंडे को उखड़वा कर वीरता प्रदर्शित करने की आज्ञा न दी। गाँव में कांग्रेस से इसका पता न सब डिवीज़न में लगा, न ज़िले में। थानेदार साहब क्या करें?
उन दिनों मुझे उन्निद्र रोग था, इसलिए सिर के बाल सफ़ेद थे। मैंने सोचा वेश का अभाव है तो भाषा को प्रभावशाली करना चाहिए, नहीं तो थानेदार साहब पर अच्छी छाप न पड़ेगी। वहाँ तो महावीर स्वामी की कृपा रही, यहाँ अपनी सरस्वती का सहारा है। मैं ठेठ देहाती हो रहा था। थानेदार साहब ने मुझसे कहा, आप कांग्रेस में हैं? मैंने सोचा इस समय राष्ट्रभाषा से राजभाषा का महत्व बढ़कर होगा। कहा, मैं तो विश्व सभा का सदस्य हूँ। इस सभा का नाम भी थानेदार साहब ने सुना न था। पूछा, यह कौन सी सभा है? उसके जिज्ञासा भाव पर गंभीर होकर नोबेल पुरस्कार पाए कुछ लोगों का नाम गिनाकर मैंने कहा, यह सब इसी सभा के सदस्य हैं। थानेदार साहब क्या समझे वही जाने, मुझसे पूछा, इस गाँव में कांग्रेस है? मैंने सोचा युधिष्ठिर की तरह सत्य की रक्षा करूँ तो असत्य भाषण पर पाप न लगेगा। कहा, इस गाँव के लोग तो कांग्रेस का मतलब भी नहीं जानते। इतना कहकर मैंने सोचा अब ज़्यादा बातचीत ठीक न होगी। उठकर खड़ा हो गया और थानेदार साहब से कहा अच्छा मैं चलता हूँ। ज़रा डाकखाने में काम है। चिट्ठी रसा हफ़्ते में दो तीन गश्त पर आता है। मेरी ज़रूरी चिट्ठियाँ होती हैं। रजिस्ट्री, अखबार, मासिक पत्र पत्रिकाएँ भी आती हैं। फिर उस गाँव में हम लोगों की लाइब्रेरी भी है। जाना पड़ता है। थानेदार साहब ने पूछा, कांग्रेस की चिट्ठियाँ आती हैं? मैंने कहा, नहीं, मेरी अपनी। मैं चला आया। थानेदार साहब शायद जमींदार से नाराज़ होकर गए। इससे बचाव तो हुआ, पर मुकदमा चलता रहा। ऑनरेरी मजिस्ट्रेट ने जिनके एक रिश्तेदार जमींदार की तरफ़ से वकील थे, किसानों पर जमींदार को डिग्री दे दी। बाद को चतुरी वगैरह की बारी आई। दावे दायर हो गए। अब तक जो सम्मिलित धन मुकदमों में लग रहा था, सब खर्च हो गए। पहले की डिग्री में कुछ लोग बेल वगैरह पर नीलाम कर दिए गए। लोग घबरा गए। चतुरी को मदद की आशा न रही। गाँव वालों ने चतुरी आदि के लिए दोबारा चंदा न लगाया। चतुरी सूख कर मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। मैंने कहा, चतुरी, मैं शक्ति भर तुम्हारी मदद करूँगा। तुम कहाँ तक मदद करोगे काका? चतुरी जैसे कुएँ में डूबता हुआ उबड़ा। तो तुम्हारा क्या इरादा है? उसे देखते हुए मैंने पूछा। मुकदमा लड़ूँगा, पर गाँव वाले डर गए हैं, गवाही न देंगे। दिल से बैठा हुआ चतुरी बोला। उस परिस्थिति पर मुझे भी निराशा हुई। उसी स्वर में मैंने पूछा, फिर चतुरी? चतुरी बोला, फिर छेदनी पिरकिया आदि मालिक ही ले ले। मैंने गाँव में कुछ पक्के गवाह ठीक कर दिए। सत्तू बांधकर रेल छोड़ पैदल दस कोस उन्नाव चलकर दूसरी पेशी के बाद पैदल ही लौटता हुआ हंसता हुआ चतुरी आकर बोला, काका, जूता और पुरवाली बात अब्दुल अर्ज़ में दर्ज ही नहीं है। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूँगी एक नई कहानी के साथ। नमस्ते।